Elite Study platform पर आप सभी का स्वागत है। इस वीडियो में डिस्कशन करेंगे Himachal Pradesh public service commission Shimla के द्वारा आयुर्वेदिक फार्मेसी ऑफिसर जिसका पोस्ट कोड 1025 है, जूनियर ऑफिस असिस्टेंट अकाउंट्स जिसका पोस्ट कोड है 1072 और जूनियर ऑडिटर पोस्ट कोड 1036 से संबंधित जिन विद्यार्थियों ने देखिए पहले Himachal Pradesh staff selection board Hamirpur में अप्लाई किया था, उनके लिए बहुत ही महत्वपूर्ण जानकारी दी है। अब देखिए आपको पुनः अप्लाई करना होगा HPPSC Shimla की वेबसाइट में जाकर के। सिंपली आप गूगल में टाइप कीजिए HPPSC Shimla और कमीशन की ऑफिशियली वेबसाइट खुल जाएगी। उस वेबसाइट पे जाकर के आपको क्या करना है, कैसे अप्लाई करना है, संपूर्ण जानकारी इस वीडियो में देखने को मिलेगी। देखिए यहाँ पे भी क्लियर कर दिया गया है कि आपको ये जो सारी प्रोसेस है आप किसको अप्लाई करने की, इसके लिए देखिए आपको ऑफिशियली इनके लिंक पे क्लिक करना है। उसके बाद देखिए यदि आपने if new candidate see video, यदि आप बिल्कुल नए कैंडिडेट है, आपने कभी भी HPPSC Shimla की वेबसाइट पर कोई भी अप्लाई नहीं किया है, तो ये जो पीडीएफ है जिस पे देखिए लिंक आपको मिलने वाला है, इस पीडीएफ के ऊपर आप क्लिक करेंगे तो ये लिंक ओपन हो जाएगा। इस लिंक के ऊपर आपको एक वीडियो मिलेगा, उसमें आपको पूरी जानकारी मिलेगी। टेलीग्राम में एक लिंक मिलेगा आपको, Elite Study टेलीग्राम ग्रुप का है, उसके ऊपर क्लिक कीजिएगा, वहाँ पर जाकर के आप इसको देख सकते हैं यदि आप नए कैंडिडेट है। और यदि आप पुराने कैंडिडेट है तो आपको क्या करना होगा, तो देखिए इनकी वेबसाइट पर एक ऑप्शन आती है लॉगिन करने की। ऑलरेडी रजिस्टर्ड को क्या करना है, लॉगिन करना है, यूजर आईडी और पासवर्ड आप डालेंगे। तो उसके बाद देखिए आप, उसके बाद दोनों तरफ से आप यहीं पहुंच जाएंगे। यदि आप नए कैंडिडेट है तो आप वीडियो को सुनेंगे, थोड़ा सा आप वहाँ पे अपना नया यूज़र आईडी पासवर्ड क्रिएट करेंगे। आफ्टर that आपको उस डॉक्यूमेंट्स वहाँ पे अपलोड करने होंगे। उसके बाद आपके सामने एक ऑप्शन आएगी जहाँ पर लिखा होगा whether applied earlier through erstwhile HPPSC Hamirpur, yes या नो। यदि आप यस करते हैं तो देखिए यस करने का सबसे बड़ा फ़ायदा आपको क्या मिलेगा, आपकी फीस एग्जेम्पशन यहाँ पर हो जाएगी। Fill application number in the text box provided और फिल पोस्ट कोड। देखिए आपको क्या करना है, जो आपने पिछली बार अप्लाई किया था उसका पोस्ट कोड यहाँ पे, इसका जो आपका एप्लीकेशन नंबर होगा वो यहाँ पर आपको डालना मैंडेटरी किया गया है। If application number is not available and also tick in specific sub category for the department to avail the fees exemption. यदि आप देखिए जैसे I think उन दिनों फीमेल्स की फ़ीस नहीं लगती थी, एक्स सर्विस पर्सन की फ़ीस नहीं लगती है, उस कैटेगरी से आप है तो आप उसको भी वहाँ पे टिक कर दीजिएगा, तब भी आपकी फ़ीस नहीं लगेगी। नहीं तो देखिए यदि आप नो के ऊपर क्लिक करते हैं तो क्या करना पड़ेगा आपको, pay the application fees applicable for the post categories as per the advertisement, तो आपको फीस पे करनी पड़ेगी।
The candidate are advised to fill correct information of their name, father name, date of birth, categories filled up in the application form for erstwhile HPSSC Hamirpur against respective post to avail free fees exemption. यदि कि आपको कोई दिक्कत आती है तो आप 10 बजे से 5 बजे के बीच पर आपको कॉल करना होगा। Zero one seven seven two six two four three one three number भी यहाँ पर जारी किया गया है। तो आप सही समय पर समय रहते ही आप इन तीन वैकेंसीज के लिए अप्लाई कर दीजिएगा। एक और बहुत बड़ी खबर आई है, नौवीं से बारहवीं तक के शिक्षकों के लिए अब टेट होगा अनिवार्य। देखिए Himachal Pradesh में यदि आप देखते होंगे तो यहाँ पे जो आठवीं तक पढ़ाते थे शिक्षक उनके लिए टेट अनिवार्य किया गया था। जेबीटी का टेट होता था, लैंग्वेज टीचर का टेट था, आ, उसके अलावा TGT arts, medical, non medical का था, शास्त्री का टेट हुआ करता था। लेकिन अब देखिए जो लेक्चरर्स हमारे यहाँ पे Himachal Pradesh में होते हैं, इस बार बहुत ही लकली है जिनका अभी देखिए जो पीजीटी के कमीशन में अभी अपनी प्रिपरेशन कर रहे हैं, उन अभ्यर्थियों को यहाँ पे देखिए टेट देने की आवश्यकता नहीं है। लेकिन इन फ्यूचर जब अगला कमीशन Himachal Pradesh में भी होगा तो यहाँ पर क्लियर कर दिया गया है आ, कि जो 24 और 25 का सत्र होगा जो कि अभी शुरू होने वाला है मार्च से, तो यहाँ पर देखिए क्या करना पड़ेगा। राष्ट्रीय अध्यापक शिक्षा परिषद के द्वारा ये कहा गया है कि सभी शिक्षकों को अब टेट क्वालिफाई करना होगा ताकि शिक्षा का स्तर बना रहे। तो आपको यहाँ पे देखिए अपनी तैयारी को अब आगे बढ़ाना होगा। जिन अभ्यर्थियों ने देखिए अभी यहाँ पर पीजीटी का एग्ज़ाम देना है उनके लिए हम बता दें हमारी टीम के द्वारा Himachal Pradesh स्कूल प्रवक्ता जो बीएड वाला पोर्शन है उसकी एक सेपरेट किताब लॉन्च कर दी गई है। बहुत ही बेहतरीन अध्ययन सामग्री आपको इसको मिलने वाली है। अंग्रेजी हिंदी दोनों वर्जन में किताब अवेलेबल है। इसके अलावा देखिए हमारी एक किताब लॉन्च की गई है और जो कि आपके पेपर वन के लिए काफ़ी सहायक साबित होने वाली है। ये देखिए बहुत ही महत्वपूर्ण किताब है, जो नवीनतम सिलेबस है उसी के अनुरूप है। हर विद्यार्थी को करना पड़ेगा। जो ये आपके एग्जामिनेशन है, जिन तीन एग्जामिनेशन को आपने देना है, इनमें भी आपको देखिए पेपर वन और पेपर टू से गुजरना पड़ेगा। पेपर वन के लिए आप इस किताब को जरूर ट्राई कीजिएगा। Himachal Pradesh सामान्य परीक्षा पेपर वन कंपलसरी पेपर की ये किताब है जिसमें आपको मिलेगा Himachal Pradesh सामान्य ज्ञान तीस मार्क्स का रहेगा, राष्ट्रीय तथा अंतर्राष्ट्रीय सामान्य ज्ञान भी तीस मार्क्स का ही है और इसमें सामान्य हिंदी 20 मार्क्स की रहती है और अंग्रेजी भी इसमें 20 मार्क्स की ही रहती है। आपको बता दें Himachal Pradesh public service commission Shimla या राज्य चयन आयोग हमीरपुर द्वारा किसी भी तरह की परीक्षा में यदि आपने अपनी अपीयरेंस देनी है तो आपको इस परीक्षा को क्वालिफाई करना होगा। बहुत ही नॉमिनल प्राइजेस पे किताब आपको हमारी टीम अवेलेबल करवा रही है महज टू हंड्रेड एटी रुपीज़ में। तो आप जल्दी से Elite Study co dot in website को विजिट कीजिएगा या आप अपने नज़दीकी शॉपकीपर से भी ट्राई कर सकते हो। इसके अलावा हम आपको अपडेट कर दें कि Elite Study टीम के द्वारा जो Himachal Pradesh में स्कूल लेक्चरर की भर्ती हो रही है उसकी राजनीति विज्ञान, इतिहास, कॉमर्स और हिंदी विषय की किताब भी लॉन्च की गई है। इन किताबों का लाभ आप सिंपली डिस्क्रिप्शन में आपको एक लिंक मिलेगा, उस लिंक पर क्लिक करके आप इन किताबों को रिव्यू कर सकते हो। Thank you very much. Keep watching Elite Study YouTube channel.